हेलो साथियों, गुड इवनिंग। ज़िंदगी में ना अगर सफल होना है तो काबिल बनो, क्योंकि किस्मत की रोटी कुत्ते को भी नसीब हो जाती है। तो किस्मत के भरोसे ना बैठे, आइए एक कुछ नया सीखते हैं। एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ही एग्जाम्स में अक्सर आता है और बच्चे गड़बड़ कर जाते हैं। अगर आपने ये तरीका सीख लिया तो आप दो से तीन सेकंड में डिसाइड कर लोगे कौन सा fraction बड़ा है, कौन सा छोटा है। आपको वो ट्रेडिशनल मेथड नहीं करना है कि एलसीएम करना है, फिर एचसीएफ करना है, फिर भाग करना है, फिर पॉइंट में निकालना है, फिर डिवाइड करना है। ये बड़ा लंबा प्रक्रिया हो गई, पुराने जमाने की बात हो गई, ठीक है। चलो देखते हैं। पहले तो ये समझ लो कि जो बच्चे नहीं जानते भिन्न के बारे में वो प्यार से समझ लें। जो ऊपर गिनती होती है इसको अंश बोलते हैं बच्चा, इंग्लिश में न्यूमरेटर, नीचे वाली गिनती को हर बोलते हैं और इंग्लिश में डेनोमिनेटर, और इस पूरे प्राणी को बोलते हैं भिन्न यानी fraction. भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी वस्तु या किसी भी संख्या को एक निश्चित भाग में बांटती है, ठीक है। जैसे 31 है तो 31 अपान 23 का मतलब यह हुआ कि 31 को 23 जगह बांटा जा रहा है, ठीक है। चलो तो इसको समझने के लिए पहले आपको ये दोनों भाई का सहयोग चाहिए। एक है प्रॉपर fraction यानी उचित भिन्न, दूसरा इम्प्रॉपर यानी अनुचित भिन्न। तो ऐसी भिन्न जिसका नीचे वाली गिनती बड़ी हो, ऊपर की वाली छोट हो, वो होती है उचित भिन्न यानी प्रॉपर fraction, और जिसका नीचवा वाली गिनती है ना छोटी हो, ऊपर का वाली बड़ी हो, वो होती है अनुचित भिन्न यानी इम्प्रॉपर fraction. इसको बहुत ज्यादा विस्तार से नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा, ठीक है। और हाँ, वीडियो को तुरंत फट से लाइक कर दो और शेयर भी कर दो भैया। चलो कंडीशन क्या है कि जब अंश व हर यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डिफरेंस यानी अंतर जो है वो वन हो और सभी भिन्न प्रॉपर fraction हो यानी उचित भिन्न हो, तो ऐसी दशा में जो सबसे बड़े अंश वाली भिन्न है यानी जिस भिन्न का न्यूमरेटर सबसे बड़ा है वही सबसे बड़ी होती है। आपको कोई प्रकार का मेहनत नहीं करना, आँख बंद करके बता देना है। जैसे देखो फॉर एग्जाम्पल, देखो इसमें क्या है, इन सभी का डिफरेंस अगर देखो तो वन है, वन है, उन्नीस से अठारह घटाओगे वन आएगा, इनको घटाओगे वन आएगा, भाई साहब वन आएगा। अब कह रहा है ये सभी प्रॉपर fraction है, बिल्कुल है, क्योंकि नीचे वाली गिनती सभी में क्या है, ऊपर वाली से बड़ी है कि छोटी है? भाई देखो इसमें तो बड़ी है, इसमें बड़ी है, इसमें इसमें दोनों में छोटी है ना, ये थोड़ा सा गड़बड़ है, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो सो ये इससे बड़ी होना चाहिए, नीचे वाली गिनती छोटी ना होना चाहिए रे दादा। तो ये 28 एंड ये 49, अब सही है, डन। नीचे वाली गिनती क्या होनी चाहिए, ऊपर वाली से बड़ी होना चाहिए, तभी प्रॉपर fraction होती है। अब सभी देखो प्रॉपर fraction हो गया, बड़ा कौन है, जिसका अंश बड़ा है वही बड़ा है, बस हो गया आंसर। कुछ नहीं करना इसमें, आपको कुछ करना ही नहीं है, कोई दिमाग नहीं लगाना है। कोई डाउट है तो मुझे बता देना, लेकिन दो चीज याद रखना, दी गई भिन्न प्रॉपर fraction हो, दूसरा इनका डिफरेंस वन हो। जैसे पहले दिया गया था सैंतालीस था, छब्बीस था, फिर ऐसी कंडीशन में नहीं होगा, ठीक है। अगला देखो इसमें बताओ जल्दी से, चलो भैया फटाफट जवाब दे दो मेरे यार। अगर इसको मैं ए बोल दूँ, इसको बी, इसको सी, इसको डी, और तुम्हें लगता है कि इसका आंसर ये वाला है, ये वाला है, ये वाला, तो तुम लिखोगे टू सी। अगर तुम्हें लग रहा है इसका आंसर ये वाला है अड़तालीस सैंतालीस, तो लिखोगे टू बी। चलो बताओ जल्दी से, बहुत अच्छा। पहले देखो तो जो कंडीशन बताई गई थी, क्या अप्लाई है इस पे? अप्लाई है कि नहीं? जरा देखो एक बार प्यार से तो। नीचे वाली गिनती बड़ी होना चाहिए ऊपर वाली से। सब में छोटी हो गई, क्या लग रहा है? भाई साहब, बड़ी होना चाहिए, प्रॉपर fraction होना चाहिए, ये सब उल्टा है। जस्ट अपोजिट है यार ये। क्या लिख दियो भाई? रुको, इनको सही करो पहले। नीचे वाली गिनती ऊपर वाली गिनती से सब में बड़ी होना चाहिए, तभी बात बनती है। तो ये लो चौंतीस। फटाफट कर लो भाई, कर लो। लिखने वालों ने यहाँ पे कुछ थोड़ा सा डिस्टर्ब किया। चलो, हो गया, कोई दिक्कत नहीं भाई, अपनी क्लास है, अपने से करना है। ये हो गया। अब क्या है, ये सभी प्रॉपर fraction है क्योंकि सबका डिफरेंस वन है। एक बार अगर देखो तो सबका डिफरेंस वन है। चौंतीस से थर्टी थ्री जाएगा, वन आएगा। इसमें फोर्टी नाइन से फोर्टी एट वन आएगा, ये वन आएगा, ये वन आएगा। सबका डिफरेंस क्या है? One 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 है ना? फिर क्या है? फिर बचा क्या? देखो, अगर डिफरेंस वन है तो इसमें मेरे भाई एक चीज समझो, वो क्या है? ये सभी प्रॉपर fraction भी है क्योंकि नीचे वाली जो गिनती है ऊपर वाली से क्या है? बड़ी है। तो इनका जो सबसे बड़ा वाला भिन्न है वही आंसर है। कौन सा? ये वाला, ये वाला। So you can say two D, वही सबसे बड़ी है। सबसे छोटी कौन है फिर? सबसे छोटी कौन है? अगर इस तरीके से सीरियल में है तो सबसे छोटी आपका ये वाला हो जाएगा, पहला वाला। ठीक है, समझ में आया ना? अगला चलो इसमें बताओ, तीसरे में बताओ। चलो भैया लगे हाथ बता दो। ये सभी कुछ पता नहीं क्या सोच के लिखे गए हैं, सब बिल्कुल उल्टा लिखे गए हैं। नीचे गिनती बड़ी नहीं है, छोटी है। तो सत्तर, छिहत्तर, छियासी, अट्ठाईस। चलो डिफरेंस सबका वन है और सभी प्रॉपर fraction है, है ना? तो जो भिन्न सबसे बड़ी होगी वही क्या होगा? जो भिन्न सबसे बड़ी होगी यानी जिसका अंश सबसे बड़ा होगा वही भिन्न सबसे बड़ी मानी जाएगी। तो इसमें लास्ट वाली नहीं है क्योंकि उसका अंश सबसे बड़ा नहीं है। तो मेरे भाई इसमें ये ये you can say three C, अगर मैं इनका नाम देता ए बी और ये सी और ये डी, तो आप थ्री सी बताते। सभी को समझ में आ रहा है? एक बार बता दें यस। टाइप सेकंड देख लो, क्या ऐसे थोड़ी कुल मिल जाएगा। कह रहा है कि जब प्रॉपर और इम्प्रॉपर fraction एक समान दिए हों, मतलब एक साथ में दिए हों, तब बहुत आसान हो जाता है। अनुचित भिन्न ही सबसे बड़ी भिन्न होती है ऐसी दशा में। जैसे बता भैया, चार नंबर बताओ। चल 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 जा चल जा चल जा। देखो इसमें क्या है, इसमें जितने भी fraction आपको दिए हैं सभी उचित भिन्न है, लेकिन एक अनुचित भिन्न है। अनुचित भिन्न का मतलब जिसका हर छोटा हो अंश बड़ा हो। इसका देखो अंश क्या है, छोटा है, यानी ये प्रॉपर fraction है, ये प्रॉपर fraction है, ये प्रॉपर है, अरे बाबा ये नहीं है। तो जो प्रॉपर fraction नहीं है वो इसका उत्तर है। कैसे, जरा देखो, अगर नाइन का भाग एट में ले जाओगे तो जीरो पॉइंट समथिंग जाएगा, क्योंकि वन बार तो नहीं जाएगा, है ना। नौ का भाग आठ में जाएगा नहीं। अगर ये अस्सी बन जाएगा तो नौ अठे बहत्तर, आठ बार जाएगा समथिंग। अगर ये एक सौ बीस बन जाएगा तो तेरह नवैया एक सौ सत्रह जाएगा।
तो 0.9 आएगा समथिंग, और इसका अगर ले जाओगे वन पॉइंट समथिंग आएगा। जरा देखो, ये अस्सी पैसा है, नब्बे पैसा, सीधा एक रुपया है, समथिंग कुछ जाएगा, जो कुछ भी जाएगा दस आएगा, फिर ज़ीरो बढ़ाओगे वगैरह वगैरह, जो कुछ भी आएगा, मान लो कि समथिंग कुछ भी आएगा, लेकिन एक से बड़ा आएगा, आएगा ना। इसको भाग ले जाओगे मेरे भाई, ये भी ज़ीरो पॉइंट कितना जाएगा, दो सौ तीस हो जाएगा, हाँ, जो कुछ भी जाएगा, लेकिन एक से बड़ा नहीं जाएगा। तो सबसे बड़ी भिन्न कौन सी होगी, ये वाली होगी। तो ऐसी कंडीशन में याद रखना, जब उचित और अनुचित भिन्न दोनों का मिक्सचर दिया हो, मिश्रण दिया हो और उनका डिफरेंस वन हो रहा हो, ये ध्यान रखना, इनका अंतर वन होना चाहिए। घटाओगे बारह से तेरह एक आएगा, आठ से नौ एक आएगा, सोलह सत्रह एक आएगा, चौबीस से तेईस घटाओगे, तेईस से चौबीस घटाओगे वन आएगा, ये कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर। ऐसे स्टेप बाय स्टेप चीजों को सीख जाओगे, परीक्षा में चुटकी बजाते करके चले आओगे, कुछ भी गड़बड़ नहीं होगा। एग्जाम से पूछा जाता है, CTET, super TET, CTET, super TET, यहाँ तक कि यूपीएससी वालों में भी ऐसे आ जाते हैं। तुम्हें क्या लगता है हल्के में ले रहे हो क्या? ऐसे क्वेश्चन आ जाता है और लटक जाते हैं। चलो ये क्या होगा, नौ बटा आठ, ग्यारह बारह वगैरह वगैरह समथिंग, कौन सा होगा? चलो अगर मैं इसका नंबरिंग कर दूँ ए, इसका बी, इसका सी, इसका डी, बताओ। देखो ये क्या है, उचित भिन्न नहीं है, ये उचित भिन्न नहीं है, ये सब उचित भिन्न है। तो भाई साहब जो उचित भिन्न नहीं है वही इसका आंसर है, यानी पांच ए, है ना। कितना आसान। चलो कोई डाउट नहीं इसमें, आंसर देना मुझे कमेंट करके बताना। अगर मैं इनको बोल रहा हूं B C A D, option दे दिया हूं, उत्तर बताना six A six B six C six D, जो भी है बताओ। चलो अगला बताओ, जब अंश व हर का अंतर समान ना हो, क्या हर जगह समान थोड़ी होगा? फिर क्या होगा ऐसी कंडीशन में? देखो प्यारे, बहुत ध्यान से देखना, प्यार से, इज्जत के साथ, अच्छे से नोट्स बनाते जाना, और ऐसे नहीं टाइम पास नहीं, बातचीत नहीं होगी कोई भी, कमेंट नहीं, सिर्फ पढ़ाई। ऐसे कंडीशन में क्या करते हैं, देखो बच्चों यहां पर ध्यान रखना, सबसे छोटी अंश वाली जो भिन्न होगी वो क्या होती है, सबसे बड़ी होती है? नहीं, अभी इन सब टॉपिक पे बात नहीं करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले अंश व हर का अंतर करेंगे, सबसे पहले अंश व हर का अंतर करेंगे, थोड़ा ये लेकिन बड़ा हो जाएगा यार, इसको मैं अगली क्लास में देता हूं, नहीं तो लंबा हो जाएगा क्लास, ठीक है, सही रहेगा ना नेक्स्ट पार्ट में, क्योंकि ज्यादा लंबा आप लोग देखते नहीं हो। है बहुत आसान, एक छोटा सा तरीका बता दूं, इनको भाग देके तुम ट्राई करके देख सकते हो। नौ का भाग इसमें जाएगा, दशमलव बढ़ा दोगे तो जीरो चालीस बन जाएगा। अगर आपको भाग वाग करना आता है, आपको पता है नौ चौक छत्तीस, तो जीरो पॉइंट फोर समथिंग जाएगा। इसका भाग ले जाओगे साठ बन जाएगा, ग्यारह पचे पचपन, जीरो पॉइंट पांच लगभग जाएगा। इसका भाग सत्तर बन जाएगा, जीरो पॉइंट सात जाएगा लगभग। देखो सबसे बड़ा कौन है, ये वाला बड़ा है, लेकिन अगर आपको भाग नहीं आता दिक्कत हो सकती है, तो इसको मैं अगली वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा। और हाँ, कमेंट करके बताना अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। पहले तो मैं ये वाला टॉपिक क्लियर करूंगा जो था, ठीक है, उसके बाद मुझे कमेंट में ये बताना कि अगला वीडियो नेक्स्ट किस टॉपिक पे चाहिए। ये सीरीज का कमेंट रिप्लाई मैं खुद करता हूं, ठीक है, तो कमेंट जरूर करना। और हाँ, एक न्यू बैच आ रही है आने वाली इसी अभी पंद्रह सितंबर से, ठीक है 2024 से। जिसको गणित में कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल ज़ीरो है मैथ्स में, याद रखना, नीचे नंबर चल रहा है स्क्रीन पर, स्क्रीनशॉट ले लो, उस पर व्हाट्सअप कर देना। 15 सितंबर ये न्यू बैच वाला हम आपको ज्वाइन करवा देंगे, पूरा 90 परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, नाम मात्र की फ़ी लगेगी। अगर ज़िंदगी में कुछ अच्छा चीज़ चाहते हो, कुछ सीखना चाहते हो तो एक बार मौका है, आजमाए ज़रूर। Thank you.